नमस्काल दोस्तों, Export Promotion Councils की जानकाने हम आपको इन वीडियो में स्टेप आइस्टेप दे रहे हैं, हमने आपी टेलीकॉम एक्वटमेंट Export Promotion Councils की बात की थी पिछले वीडियो में, आईए, अब हम बात करते हैं कॉफी बोर्ड की इसी commodity जिनके boards बनाए गए हैं उसमें coffee export करने के लिए coffee board बनाया गया है जो coffee हम coffee पीते हैं उस coffee के product को export करने के लिए भारत के exporters की मदद करती है South में कोया बहुत उत्पालित होता है उसके लिए choir board बनाया गया है जो choir and choir product को export करने के लिए भारत के exporters की मदद करती है ने देखिए भारत सरकार ने कितनी सारी export promotion branches बनाई है जो भारत के exporter को export कैसे किया जाए, export कहां किया जाए इन सम्में बड़ी मदद करती है इसी के साथ आती है rubber board जो rubber के product के लिए, rubber and rubber product के लिए मदद करती है Spices Board भारत दुनिया का वो देशे जहां पर मसाले सरवादिक स्वादिस्ट पाई राते हैं उसके लिए Spices Board में रहा है Spices Board हमारे देश में मुख्य रूप से कोचीन में हैं और इसकी ब्रांचेस पुरे देश दौर में अलब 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 शहरों में स्थापित हैं यह बहुत सारे ऐसे प्रोड़क्ट जिसे चिली है टर्मेरिक है अन्धिप्रकार के मसाले हैं खाली रूची है धनिया है ऐसे मसालों के एक्सपोर्ड करने के लिए इस Spices Board का कठन किया गया है जिसे मसाला बोर्ड की कहा जाता है तो आप ऐसे मसाला बोर्ड में अपना RCMC कराका भारत के स्वादिस्ट मसाले दुनिया के देशों के एक्सपोर्ड कर सकते हैं तो यह एक्सपोर्ड बोर्ड या मसाला बोर्ड आपकी काफी मदद करता है देखें, यहां पर बहुत सारे हम addresses, phone numbers आपको दे रहें, आप यहां संपर्ख कर सकते हैं, तो आईए मसाला उत्योग में अपनी किस्मत अजमाएं, इसके साथ साथ आसाम और पुरी छेत्रों में चाय का उपादन होता है, उसके लिए टी बोल्ड बनाया है, टी बोल्ड भार पर उत्तम किस्मती चाय एक्सपोर्ड की जाती है, तो जो चाय का व्यापार करना चाते हैं, इस प्रकार टी बोल्ड में अपना RCMC कराएं, और अपने व्यापार को बढ़ाएं, टी बोल्ड आपके बहुत मदद करें कि चाय के उत्पादन को, चाय के प्रोड़क को दुनि अब तंबापू वैसे तो स्वास्ते के लिए हानिका रखें, पर फिर भी इसका चलन दुनिया भर के देशों में है, अजिक प्रकार सिगार के रूप में, सिगरेट के रूप में, विरी के रूप में, तो टुबेको पोल्ड आपकी मदद करता है, जो अन्मैनुफेक्चर और मेनुफेक्चर दोनों ही प्रकार की तंबापू प्रोड़क्ट को एक्सपोल करने के लिए, स्नफ याने नास्ता भी एक उसके प्रोड़क्ट है, जो कई लोग सुनते हैं, इस्पेशली घ्रामिन शेत्रों में, उसके लिए टुबेको पोल्डा की मदद करता है, और भ यह राइस, दाल, वेगेटेबल्स, फ्रूट्स, जूस, फीश, मीट, इसे अन्य प्रकार के खाते पदा, हमारे यहां से बास्मती राउल्स, राइस, ओनी राइस, अन्य प्रकार की चाबल का लिए आपी होता है, प्याज, आलू, तो आप अपीडा में रेजिस्टेशन कर और दोस्तों, दुनिया भर में, वेगेटेबल्स के अलावा, सीफूड भी खाया जाता है, मरीन प्रोड़क्स, एक्सपोर्ट डेवलप्मेंट अप्रिटी, फीश है, या अन्य प्रकार के एसे प्रोड़क्ट हैं, इसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं, कि जैसे अप एसे खाद्य पदात, जिने हम नावनवेज कह सकते हैं, एसे खाद्य पदात के लिए भी भारत सरकाल में, इंडियन एक्सपोर्टर्स की मदद के लिए, मरीन प्रोड़क्ट एक्सपोर्ट, उसकी लिए भी, एक्सपोर्ट परमेशन कॉंसिल बनाईए, तो दोस्तों, हमार हमारी NIP चैनल को आप लाइक करें, शेयर करें, सबस्ट्राइब करें और अपने कमेंट्स जरूब दें, वैं हमारे वीडियो देखते रहें, अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिजनस की कम्प्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, तो आप हमसे संपर करें, हमारे एक् दूसरा नमबर है 831-927-2340, इस पर भी आप संपर कर सकते हैं, वाट्सप भी कर सकते हैं, तो मित्रो आईए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिजनस को सीप कर, देश की अर्थ मेवस्ता को मजबूत करें, अपने आर्थिक संपन्दा को मजबूत करें, जय भारत, जय हिंद, देख तेरे ही आ हमारे वीडियो, नाश्कार.